सुप्रभात बच्चों, यह कार्य कक्षा पहली, विषय हिंदी, पाठ्यपुस्तक कनक हिंदी पाठमाला, उपविषय ई तथा ई की मात्रा से लिया गया है। इस कार्य का लिखित सार आपको 18 अक्टूबर 2021 को भेजा जाएगा। यह आवाज़ सुमन शर्मा की है। बच्चों, अब आपको ई तथा ई की मात्रा की जानकारी हो गई होगी। हम इस सप्ताह भी इन दोनों मात्राओं के विषय में पढ़ेंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि छोटी ई की मात्रा वर्ण के लेफ्ट हैंड साइड पर लगती है और बड़ी ई की मात्रा हमेशा वर्ण के राइट हैंड साइड पर लगती है। यानी कि छोटी ई की मात्रा लेफ्ट हैंड की मित्र होती है तथा बड़ी ई की मात्रा राइट हैंड की मित्र होती है। जैसे छोटी की मात्रा, ये देखो लेफ्ट साइड पे है और बड़ी की मात्रा हमारे राइट हैंड साइड पे। तो आइए दोनों की ध्वनि में अंतर है। ब ब में छोटी की मात्रा बी, न, बिन। फिर ब ब में बड़ी की मात्रा बी, न, बीन। बीन मतलब जो सपेरा बजाता है बीन। फिर द द पे छोटी की मात्रा दी, न, दिन। यहाँ पे द द में छोटी बड़ी की मात्रा न, दीन। अब ये देखो ये है दिन और यहाँ पे दीन, जैसे कई बार बोलते हैं दीन बंधु, ठीक है। फिर है म म पे छोटी की मात्रा मी, ल, मिल। और यहाँ पे म म पे बड़ी की मात्रा मी, ल, मील, यानी कि माइल को क्या बोलते हैं हिंदी में? मील। अगला है हमारा द द पे छोटी की मात्रा दी, य, आ, दिया। और यहाँ पे द द पे बड़ी की मात्रा दी, य, आ, दिया। ये दिया होता है देना, मतलब मैंने उसको पेन दिया, मैंने उसको पेंसिल दी, यानी कि दिया मतलब गिव, और दिया मतलब दीपक, ठीक है, जो हम दीपक जलाते हैं दिया उसे बोलते हैं। अगला है छ छ पे छोटी की मात्रा छी, न, छिन, यानी कि छिन भिन होना, यानी कि सब खराब होना। और अगला है छ छ पे बड़ी की मात्रा छी, न, उसने मेरा पर्स छीन लिया मतलब खींच लिया, ठीक है, छीन। फिर है स स पे छोटी की मात्रा सी, ल, सिल। और इधर आएगा स स पे बड़ी की मात्रा सी, ल, सील। कई बार हम कहते हैं ना ये ऑफिस सील हो गया या दुकान सील कर दी, वो। और सिल यानी कि स्टिच, यानी कि सिलना कुछ भी। फिर है ब ब पे छोटी की मात्रा बी, न, आ, बी, बिना। फिर है ब ब पे बड़ी की मात्रा बी, ना, बीना। अब देखो बिना और ये क्या है, बीना। अब देखो ये साउंड छोटी है और ये साउंड बड़ी। तो अब आपको भी इन दोनों ध्वनियों का अंतर अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। आइए अब छोटी ई की मात्रा के कुछ अन्य शब्द पढ़ते हैं। टी क ट, टिकट। क व पे बड़ी की मात्रा वी त आ, कविता। कविता यानी पोम। म म पे आ आ की मात्रा मा, फिर च च पे छोटी की मात्रा ची स, माचिस। फिर च च पे छोटी की मात्रा ची त्र, चित्र। फिर त त पे छोटी की मात्रा ती न क आ, तिनका, यानी कि वो जो छोटे छोटी तिल्ली होती है उसको क्या बोलते हैं, तिनका। घास की जो छोटे छोटे तिनके होते हैं। फिर म म पे छोटी की मात्रा मी, ठ ठ को आ की मात्रा ठा स, मिठास। फिर है ड ड पे छोटी की मात्रा डी, फिर ब ब पे छोटी की मात्रा बी, य आ, डिबिया, यानी कि छोटा बॉक्स। फिर है स स पे छोटी की मात्रा सी, फिर त को आ की मात्रा ता र, सितार। फिर है स र र पे छोटी की मात्रा री, फिर त आ, सरिता। फिर न न पे छोटी की मात्रा नी क ट, निकट। निकट मतलब पास। फिर ब ब पे आ की मात्रा बा, फिर र र को छोटी की मात्रा री, श, बारिश। फिर ख ख पे छोटी की मात्रा खी, ल न आ, खिलना, यानी कि फूलों का खिलना। क क पे छोटी की मात्रा की, श, फिर म म पे छोटी की मात्रा मी, श, किशमिश। आप सारे खाते हो ना किशमिश, वही किशमिश है ये, ठीक है। और फिर है स स पे छोटी की मात्रा सी, ल न आ, सिलना। ये थे छोटी की मात्रा के शब्द। आइए अब बड़ी की मात्रा के शब्द पढ़ते हैं। ल ड़ क क पे बड़ी की मात्रा की, लड़की। फिर प प को आ की मात्रा पा, फिर न न पे बड़ी की मात्रा नी, पानी। फिर है न न में आ की मात्रा ना, फिर न न पे बड़ी की मात्रा नी, नानी।
फिर है द द में आ की मात्रा दा, फिर द द पे छोटी, सॉरी, बड़ी की मात्रा दी, दादी। फिर क क के बाद ह ह में आ की मात्रा हा, फिर न न पे बड़ी की मात्रा नी, कहानी। फिर व व पे बड़ी की मात्रा वी, र, वार, वीरवार यानी थर्सडे। ठीक है, थर्सडे को क्या बोलते हैं हिंदी में? वीरवार। ठीक है, क्या बोलेंगे? वीरवार। फिर अगला शब्द है हमारा स स पे बड़ी की मात्रा सी, फिर ड़ ड़ पे बड़ी की मात्रा ड़ी, सीढ़ी यानी कि स्टेयर्स। फिर अगला है ख ख पे बड़ी की मात्रा खी, र, आ, खीरा खीरा यानी कुकम्बर। फिर है प प पे बड़ी की मात्रा पी, ल, आ, पीला यानी कि येलो। फिर है न न पे बड़ी की मात्रा नी, ल, आ, नीला। फिर है त त पे बड़ी की मात्रा ती, र, तीर तीर यानी एरो। फिर म म पे बड़ी की मात्रा मी, फिर ठ, आ, मीठा। ठीक है, और फिर लास्ट में है छ, ड़ ड़ पे बड़ी की मात्रा ड़ी, छड़ी छड़ी यानी कि स्टिक। और उसके बाद है अगला शब्द है हमारा र र में आ की मात्रा रा, फिर न न पे बड़ी की मात्रा नी, रानी यानी क्वीन। बच्चों, आशा है कि अब आपको छोटी ई तथा बड़ी ई की मात्रा अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। छोटी ई की मात्रा को बोलने में बड़ी ई की मात्रा से कम समय लगता है, यानी कि छोटी ई को बोलने में कम समय और बड़ी ई की मात्रा को छोटी ई की मात्रा से अधिक समय लगता है, यानी कि उनके शब्दों को बोलने में। ठीक है, अगले पेज पर आपको यह एक्टिविटी दी गई है। इसमें से आपने पेड़ के ऊपर से ई तथा बड़ी ई की मात्रा के शब्दों को छांट कर लिखना है। यह कार्य आप स्वयं करेंगे। अगला कार्य है हमारा खाली स्थान भरो, यानी कि यहाँ पे कुछ स्पेलिंग जो है वो मिस है। आप मुझे बताओगे कि यहाँ पे क्या आना है। अब जैसे यहाँ पे है च, ट, फिर यहाँ पे आ जाएगा नी, चटनी।
अब श यहाँ पे आ जाएगा नी, शनिवार, ये नी और ये नी, शनिवार यानी कि सैटरडे। फिर है सा ई, फिर क्या आएगा यहाँ पे? किल, साइकिल। फिर अगला है अ ल मा, क्या आ जाएगा? री, अलमारी। यहाँ पे आ जाएगा र है तो क्या बन जाएगा? ख, ख पे बड़ी की मात्रा, खीर, क्या आ जाएगा? खीर। नायल यानी कि नारियल, री, क्या आ जाएगा? री। फिर है पा, फिर आगे आ जाएगा नी, पानी। फिर प त या बीच में आएगा पी, पपीता, पपीता यानी पपाया। फिर ज न व, यहाँ पे आ जाएगा री, जनवरी। फ र व, फिर यहाँ पे आ जाएगा री, फरवरी। आप भी इसी तरह इनके आंसर लिखेंगे, ठीक है बच्चों। अगला है छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा लगाकर शब्द पूरे करें। गिटार, तो क्या आ जाएगा? छोटी ई, गिटार। फिर पहिया, छोटी की मात्रा ह के ऊपर। फिर माल, या फिर क्या बन जाएगा? माली। यहाँ पे छोटी की मात्रा किरण। फिर बड़ी की मात्रा घ ड़ ई, घड़ी। फिर विमान यानी कि वी आ जाएगा, व के ऊपर छोटी की मात्रा, विमान यानी कि एरोप्लेन। फिर म छ ल, बड़ी की मात्रा ली, मछली। फिर त क, क पे छोटी की मात्रा तकिया, यहाँ पे म क ड़ बड़ी की मात्रा मकड़ी। ठीक है बच्चों, अब ये जो सारा कार्य है आप नोटबुक में लिखेंगे और इस कार्य को हल करने के लिए आप मेरा ऑडियो वीडियो अवश्य देखेंगे और सुनेंगे। आज का पाठ मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आप भी बार-बार छोटी ई और बड़ी ई की मात्राओं को का अभ्यास करेंगे और इनके शब्दों को बार-बार पढ़ने का प्रयत्न भी करेंगे। धन्यवाद।